भगवद गीता अध्याय चार, श्लोक नंबर उनतालीस, थर्टी नाइन। कार्यक्रम लगभग पाँच मिनट विलंब से है। चूँकि आज हमने प्रसारण आरंभ किया है तो तकनीकी कारणों से कुछ विलंब से हम लोग आरंभ कर रहे हैं। यूं तो गीता के 700 श्लोकों में से प्रत्येक अपने आप में अनूठा है, विलक्षण है, ऐसे ज्ञान को समाहित किए हुए है जिसकी तुलना करना संभव ही नहीं है। ऐसा ज्ञान जो अपरिवर्तनीय है, the immutable knowledge, the timeless knowledge. और जैसा कि आरंभ में ही स्पष्ट हो गया था कि अर्जुन अर्थात किसी काल में भी किसी के भीतर उत्पन्न द्वंद्व, चाहे कैसा भी क्यों ना हो, कॉन्फ्लिक्ट चाहे कैसा भी क्यों ना हो। और कृष्ण की वाणी अर्थात डिवाइन इंस्पिरेशन, डिवाइन गाइडेंस, वो दिव्य प्रेरणा, वो दिव्य मार्गदर्शन जो हर द्वंद्व रहित अर्जुन को किसी भी काल में प्रेरित करेगा। जिस प्रकार अर्जुन अमर है, अर्थात प्रत्येक जीव में हर काल में होगा, उसी प्रकार कृष्ण भी अमर प्रत्येक काल में प्रत्येक जीव में एक प्रेरणा बन करके अवतरित होगा। और भगवद गीता उसी का एक बहुत सुंदर स्वरूप है जो हमारे वेदों और उपनिषदों का सार है। ये श्लोक कहता है, श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। संस्कृत में जब सामान्यतः हम कोई श्लोक सुनते हैं तो मन में तत्काल एक विचार आता है, संस्कृत समझ में नहीं आती, किसी काल का प्राचीन ज्ञान होगा, धर्म से इसका सीधा संबंध होगा, मेरे जीवन से, मेरी प्रोडक्टिविटी से, मेरी एक्सीलेंस के साथ इसका क्या लेना देना है, मेरे व्यक्तित्व में ऐसा कौन सा निखार ये ला सकता है। यह प्रत्येक मन में एक प्रश्न होता है। इसलिए गीता का अनुवाद उस रूप में आज होना आवश्यक है जो मनुष्य की तात्कालिक समस्याओं के निदान स्वरूप, समाधान स्वरूप उसके सामने आए। और एक एक श्लोक ऐसा है जो मनुष्य की उत्पादक क्षमता को, उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी उत्कृष्टता, उसकी एक्सेलेंस को विकसित करता है। एक एक श्लोक ऐसा है, इतना गहरे श्लोक हैं। और ये एक श्लोक भी लगभग छह भाग इसके मैंने किए हैं और एक एक भाग इतना गहरा है कि सुन करके, समझ करके आपको उतना ही आनंद आएगा जितना मुझे इसका अध्ययन और मनन करने में आया। पहला ही शब्द है श्रद्धावान, अगले दो शब्द हैं लभते ज्ञानम। बड़ा सरल सा अर्थ है, श्रद्धावान को ही ज्ञान प्राप्त होता है। श्रद्धावान किसे कहते हैं? क्योंकि श्रद्धा शब्द के साथ हम लोगों ने न्याय नहीं किया। अगर न्याय किया होता तो संभवतः इस पूरी पृथ्वी पर नेगेटिविटी नहीं हो सकती थी। जहां नेगेटिविटी है वहां श्रद्धा नहीं हो सकती। जहां केवल पॉजिटिविटी है, पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं, वहीं श्रद्धा। तो श्रद्धा का तात्पर्य केवल एक ही है कि पॉजिटिविटी है, आशा है, होगा। इसे आदि गुरु शंकराचार्य ने अपने शब्दों में बहुत सुंदर कहा है, आस्तिक बुद्धि ही श्रद्धा है। जो मनुष्य विश्वास करके चलता है कि होगा, ऐसा है, संभव है, उसी को श्रद्धावान कहा गया है। और जो केवल डाउट में, हमेशा डाउट में ही पड़ा रहता है, संशय उसको छोड़ता नहीं है, भय उसको छोड़ता नहीं है, नेगेटिविटी से छोड़ती नहीं है, वो श्रद्धावान नहीं हो सकता। श्रद्धावान का अर्थ धर्मांधता नहीं है कि अंधे होकर के अनुसरण करना, ना। श्रद्धावान का अर्थ है उन संभावनाओं के पर विश्वास करना जो हैं। इस विषय पर पहले भी एक उद्बोधन दिया था जिसमें कहा था कि अगर श्रद्धा शब्द ना हो तो इस पूरी पृथ्वी पर विज्ञान नहीं हो सकता। Scientific research is the direct outcome of shraddha. आस्तिक बुद्धि, आस्तिक अस्थि शब्द से बना है। अस्थि माने समथिंग एग्जिस्ट, कुछ है। अगर आस्तिक बुद्धि नहीं होगी, वैज्ञानिक कभी भी अनुसंधान आरंभ ही नहीं करेगा। वो पहले ही मोड़ पर कहेगा नहीं, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं निकलेगा, मैं क्यों झोंकूं अपने आप को, nothing is going to come out from this, I am not going to unnecessarily slog into this mess. वो छोड़ देगा। वैज्ञानिक को सबसे बड़ी आशा होती है, संभावनाओं की आशा होती है, कुछ निकलेगा, और वो हजार असफलताओं के बाद भी डट करके आगे चलता है। एक वैज्ञानिक को हजार असफलताओं में से बार-बार उठा करके और सफलता को चूमने के लिए कौन प्रेरित करता है? उसकी आस्तिक बुद्धि। क्योंकि हमने अस्थि शब्द या आस्तिक शब्द का जैसे प्रयोग करते हैं तुरंत हम धर्म की ओर भाग जाते हैं। यही तो हमने अपने प्राचीन ग्रंथों के साथ, श्रुतियों के साथ अन्याय किया, जिनकी रचना मंदिरों के लिए नहीं की गई थी, बल्कि जीवन रूपी प्रयोगशाला के लिए की गई थी। The life is a laboratory. How to research, how to create new innovations, how to manifest higher standards of excellence, इसके लिए रचना की गई थी, जिसको हमने केवल बांध दिया धर्म के गलियारे तक, अन्याय किया। श्रद्धा भी वही शब्द है, क्योंकि श्रद्धा पर ही तो सारा धर्मतंत्र भी टिका है, जबकि वास्तविक अर्थ इसका श्रद्धा का लेने देना है हर उस जीव के साथ जो अपने जीवन में बड़ी से बड़ी चुनौती का सामना करना चाहता है, हर उस जीव के साथ जो बड़े से बड़ा सपना बुनना चाहता है। आप उसके सपने में से श्रद्धा हटा दीजिए, वो कभी सपना बुन ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिविटी उसको आके घेर लेगी। वो सोच भी नहीं सकेगा कि मैं जो सोच रहा हूं ये संभव हो सकता है। वो कभी अपनी अक्षमता पर रोएगा, कभी वातावरण पर रोएगा और इधर उधर रो करके छोड़ देगा। कभी भी श्रद्धावान व्यक्ति अपने सपने यूं ही इधर उधर के कारणों से बिसराता नहीं है। संकल्प से पहले ही श्रद्धा की आवश्यकता है। तुलसीदास जी ने क्या सोच करके रामायण से पूर्व लिख दिया कि भवानी और शंकर श्रद्धा और विश्वासी हैं, क्योंकि अगर श्रद्धा और विश्वास नहीं है, you will not take the first step, you will not even dare to dream, forget about other things. आप कल्पना भी नहीं कर सकोगे कि मैं अमुक काम करने की सोचूं, आप पहले ही नेगेटिविटी में चले जाओगे। और फिर आपको छोटी-छोटी असफलताएं, क्योंकि प्रॉब्लम्स आर ऑल ओवर. यहां विज्ञान ने जो कुछ भी पाया है वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके ही तो पाया है। जहां कहीं भी किसी ने पाया, पानी पर लोहे को तैराया, द्रुत गति से वाहनों को धरती पर आकाश में उड़ाया, असंभव को संभव बनाया, किसके बूते? केवल एक ही शक्ति के बूते, श्रद्धा। नो, इसका मतलब no, it is possible. Negativity को नो कह दिया। श्रद्धा शब्द हिलते ही समूचा विज्ञान चरमरा करके गिर जाएगा। श्रद्धा शब्द गिरते ही पूरी एंटरप्रेन्योरशिप, पूरी उद्यमिता चरमरा करके ताश के पत्तों की तरह कड़कड़ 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 नीचे आ जाएगी। हर वो व्यक्ति जो नए से नए उद्योग को शुरू करता है, एनी स्टार्टअप, उसका बेसिक रिजर्वायर क्या है? श्रद्धा। कुछ नहीं में बहुत कुछ को संभव कराने की जो ठानता है वो किसके बूते? श्रद्धा। सामने की चुनौतियां नेगेटिविटी देने की चेष्टा करती हैं, पर भीतर की श्रद्धा उनका सामना करती है इस विश्वास के साथ कि नहीं, मैं कर पाऊंगा, मैं कर लूंगा। हालांकि जब श्रद्धा मनुष्य के मन में होती है उस समय सारे समाधान सामने नहीं होते, पर एक बल होता है कि नहीं, मैं कर पाऊंगा। श्रद्धा शब्द का अर्थ धर्मांधता नहीं है, अंधापन नहीं है, ब्लाइंड फोल्डेडनेस नहीं है, क्योंकि बड़ा झीना सा पर्दा होता है अंधेपन में और श्रद्धावान होने में। अंधा व्यक्ति वो होता है जो व्यवहारिकता का समूचा बोध छोड़ करके, प्रैग्मेटिज्म का, व्हाट इज प्रैक्टिकल, अपने हिस्से की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बिसरा करके बस केवल सोचता ही चला जाता है। एक दिन वो अंधा हो सकता है, पर श्रद्धावान वो है जो कुछ सोचता है तो उसके ऊपर स्वयं को भी अनुशासित करने के लिए आगे बढ़ता है, क्योंकि मन में प्रश्न आ सकता है सुनते समय, क्योंकि सुन बुद्धि रही है ना, कानों के द्वारा बुद्धि तो विश्लेषण करती है। जब मैं बार बार कहता हूं संभव को संभव करना, तो बुद्धि सोच सकती है इसका मतलब ये अंधापन ही तो हुआ ना। तो कैसे भेद करें कि श्रद्धा में और अंधेपन में अंतर क्या है? सबसे बड़ा अंतर यही है, श्रद्धावान स्वयं को अनुशासित करने के लिए, अर्थात अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, स्वयं को हर रूप में अनुशासित करने के लिए तैयार होता है। और अंधा व्यक्ति अपने अनुशासन की नहीं सोचता, केवल तृष्णाओं में और कल्पनाओं में अधूरी लटकी हुई कामनाएं बुनता है। यह सबसे बड़ा अंतर है। जब भी तुम्हारे मन में प्रश्न आए कि श्रद्धा में असंभव को संभव करना और अंधता, अंधेपन में क्या अंतर है, यह अंतर मान लेना। श्रद्धावान वो जो अपने लक्ष्य को पाने के लिए अपने आप को हर प्रकार से संयम में लाने के लिए तैयार है, और अंधा वो जो अपने हिस्से की नहीं सोचता, केवल कल्पना को, कामना को बुनना जानता है। इन दोनों में सबसे बड़ा अंतर यही है, और इसी को गीता ने स्पष्ट किया है। गीता ने वस्तुतः है श्रद्धावान लभते ज्ञानम। ज्ञानम शब्द का तात्पर्य यहां पर है विजडम, नॉलेज। मनुष्य के लिए सबसे बड़ी पृथ्वी पर संपदा क्या है? तुम्हें वो सब पता है जो तुम्हें पता होना चाहिए। इससे बड़ी और क्या अवस्था होगी? You know what all you want to know. If you want to know क्या करूं, you know that. कैसे करूं, you know that. किससे करवाऊं, you know that. किससे मांगूं, you know that. कैसे होगा, you know that. When you know all that you should know, उसी को ज्ञान कहते हैं।
ज्ञान केवल वो मुक्ति नहीं जो कभी एक बार किसी को प्राप्त होगी अमरता के लिए। यहां ज्ञान का तात्पर्य है to the ability to understand, the ability to comprehend, the ability to know what all you should be knowing. जैसे सबसे बड़ा द्वंद यही होता है, क्या करूं, क्या शुरू करूं, कौन सा काम शुरू करूं, एंड you know that ये ज्ञान है। कैसे करूं, क्या क्या स्टेप्स होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8, पता लग जाए, ज्ञान है। कौन कौन मेरी सहायता करेगा, कैसे कैसे अप्रोच करूं कि सफल होके आऊं, ज्ञान है। क्योंकि मनुष्य ज्ञान के ही बूते सब कुछ संभव करता है, इसीलिए इंटेलेक्ट नाउ बहुत देर बाद पृथ्वी ने माना कि it is a it is the only property, actually I tell you, intellectual property right. श्रद्धावान को ही केवल ज्ञान प्राप्त होता है। ज्ञान अर्थात जो उसे पता होना चाहिए। केवल उस व्यक्ति को ही ज्ञान प्राप्त होता है जो व्यक्ति आस्तिक है। आस्तिक माने जो विश्वास करता है कि हाँ संभव है। ये तो पहली शर्त हो गई। और दूसरे इसी श्लोक के भाग में मैंने कहा ना छह भाग मैंने किए, पहला भाग श्रद्धा, दूसरा ज्ञान। कि आपको समझ में भी हमें आए कि ज्ञान क्या, क्योंकि ज्ञान शब्द बड़ा ब्रॉड है, बड़ा ओपन, इसलिए इसको बताना जरूरी है कि आज के संदर्भ में आज के अर्जुन के लिए ज्ञान क्या है। आज के अर्जुन के लिए ज्ञान का तात्पर्य है that he knows what he should be knowing in the relation of his subjects, उसके जीवन के विषय हैं, in the relation of his situations, जो उसके जीवन की परिस्थितियां हैं, in the relation of the people, जो उसके आसपास का समुदाय है, लोग हैं, उन सबके विषय में उसको सब पूरा ज्ञान है, उसे ही ज्ञान कहा है। श्रद्धावान को ही पता लगता है जो पॉजिटिव माइंडेड है। नेगेटिव माइंडेड साइंटिस्ट को क्या कुछ कभी मिल सकता है? कुछ नहीं मिलेगा उसको, उसके हिस्से के ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो अश्रद्धा से, नेगेटिविटी से पहले कदम पे छोड़ देगा, होगा ही नहीं। तो अश्रद्धावान को तो ज्ञानम कभी भी मिलने वाला नहीं है। That is something which is a writing on the wall, लिखा है आकाश में, समझ लीजिए। दो शर्तें तो समझा दी, दो बातें। इसके बाद तीन बात, दो बातें और हैं कि श्रद्धावान वो जिस व्यक्ति में अपने ऊपर संयम है, अपने आप को भी अनुशासित करना जानता है, पॉजिटिव है। ये सारी बातें अगले दो शब्दों में हैं। तत्परः संयत इंद्रिया। तत्पर शब्द हम बहुत सुनते हैं, बड़ा तत्पर है वो।
तत्पर शब्द को हम लोग सामान्यतः रेडीनेस के रूप में कि I am ready, yes मैं करने के लिए तत्पर हूं। इस शब्द को तोड़ के देखो तो कितना गहरा शब्द है, छोटा सा शब्द तत्पर। तत् शब्द याद कीजिए, गायत्री महामंत्र में आता है, ओम भूर्भुवः स्वः तत् सवितुर्वरेण्यम। तत् माने दैट, वो जिसका कोई नाम नहीं हो सकता, जिसका कोई रूप नहीं हो सकता, जो कुछ भी हो सकता है, उसी को तत् कहा जाता है। तत् माने दैट। यहां पर शब्द का अर्थ है समर्पण, डिवोशन, डिवोटेड, जो उसके प्रति समर्पित है। यहां तत् कौन हो सकता है? यहां हर व्यक्ति का तत् माने हर व्यक्ति का दैट, तत् माने दैट अलग अलग हो सकता है। किसी का तत् केवल भगवत प्राप्ति हो सकता है, किसी का तत् एक नया स्टार्टअप हो सकता है, किसी का तत् एक क्वालिफिकेशन हो सकता है, किसी का तत् पूरी पृथ्वी को घूमना, भ्रमण करना, ग्लोब ट्रेवल हो सकता है, किसी का तत् हिमालय पर चढ़ना हो सकता है, किसी का तत् राजनीति हो सकती है, किसी का तत् एक बैंक खोलना हो सकता है। हर व्यक्ति का, हर जीव का अलग था। किसी का तत् स्वास्थ्य हो सकता है। आजकल स्टार्टअप की दुनिया है तो अधिकांश युवाओं के लिए तत् उनका स्टार्टअप है। तत् माने दैट, दैट माने it could be anything, you can, something which you can not confine, something which you can not limit, उसे तत् कहा गया है। तत् को बांधा नहीं जा सकता, तत् को सीमित नहीं किया जा सकता, तत् पर अंकुश नहीं लगाए जा सकते, इसलिए तत् शब्द का प्रयोग किया गया है। तत्परः संयत इंद्रिया, श्रद्धावान कौन है उसकी क्वालिफिकेशंस बताने की चेष्टा की गई है। श्रद्धावान वो जो पॉजिटिव माइंड है, श्रद्धावान वो जिसके पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड से उस पर सारी नॉलेज आ जाती है, all that he must know. श्रद्धावान वो जो समर्पित है उसके प्रति, उसका माने तत् माने आपका लक्ष्य, जो भी आपका लक्ष्य है। और श्रद्धावान को संयत इंद्रिय, ये अंतिम शब्द है। Sanskrit is a language which I really don't know. बहुत बड़ी उम्र में आने के बाद मैंने ये थोड़ी थोड़ी समझनी शुरू की है, पर मेरा ये विश्वास है इतनी उम्र में आकर के मैंने इसे समझने की चेष्टा की, कहीं बचपन से ही मैंने इसको पढ़ा होता तो मैं कल्पना नहीं कर सकता। अब खैर मरने के बाद अगले जन्म में भगवान से प्रार्थना है कि बचपन से ही संस्कृत पढ़ानी शुरू कर देना, क्योंकि अगला जन्म निश्चित है, तो बचपन से ही पढ़ना शुरू कर दें।
इस रूप में पूरी पंक्ति को पंक्चुएट कर देते हैं कि इस पूरी पृथ्वी पर कोई कल्पना ही नहीं कर सकती भाषा या भाषाविद कि वो इसकी तुलना करके इतने बड़े भाव को समेट के रख दे। आप समेट ही नहीं सकते। तत्परः, जो उसके प्रति समर्पित है, संयत इंद्रिय। संयत इंद्रिय माने जो व्यक्ति अपने आप पर अंकुश लगाना जानता है, स्वयं को अनुशासित करता है। मैं इस पर उद्बोधन दे रहा हूं, पर मैं एक अध्यापक होने के नाते एक्सेप्ट करता हूं कि श्रद्धावान मैं हूं, तत्पर भी हूं, पर जहां तक संयत इंद्रिय की बात आती है मैं वहां पूरी तरह खरा नहीं उतरता। मेरी समूची इंद्रियां मेरे संयम में नहीं है, यह मानना भी जरूरी है क्योंकि गीता पढ़ा रहा हूं। क्योंकि हमारे यहां यही सबसे बड़ा अन्याय हुआ कि जिस किसी ने भी ऋषियों के ज्ञान को बांचना शुरू किया, हमने उसको भगवान मान लिया। वो भी मनुष्य है, आपसे ज्यादा कमजोर हो सकता है। तो संयत इंद्रिय जिसका स्वयं पर अनुशासन है, जो अपने ऊपर अंकुश लगा सकता है, उसे कहा। क्यों? इसलिए क्योंकि पॉजिटिव माइंड होना काफी नहीं है। केवल अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित होना, तत्परः, तत् दैट परः समर्पण, उसके प्रति समर्पण, लक्ष्य के प्रति समर्पित होना भी काफी नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट फैक्टर है संयत, संयम इंद्रिय। इंद्रिय माने जिनके द्वारा दुनिया का व्यापार चलता है। The business of life is conducted through our sensory organs. We see, we listen, we hear, we taste, we utter, we communicate, we touch, we walk, whatever we do, whatever we do, इंद्रियों के माध्यम से तो होता है ना। इसीलिए संयत इंद्रियां अर्थात जिनके द्वारा दुनिया के सारे व्यापार का लेन देन है, देखना, सुनना, समझना, चखना, छूना, ये सब कुछ जहां से है, उसको अगर हम अंकुश में नहीं ला पाते तो केवल श्रद्धावान होना पर्याप्त नहीं है। अगर किसी वैज्ञानिक के मन में रोज शाम के सारे टीवी सीरियल्स हों, किसी वैज्ञानिक के मन में पूरी, पूरे शहर के हर रेस्टोरेंट में जाकर के चखने का मन रहता हो, किसी वैज्ञानिक के मन में डेली पार्टी टाइम की बात आए, किसी वैज्ञानिक के मन में 24 घंटे अगर ये खरीद लूं वो खरीद लूं लटकता रहेगा, माने संयम नहीं है इंद्रियों पर, तो क्या वो अपने खोज कर पाएगा? क्या वो तत्पर है, अर्थात जिसके प्रति समर्पित है, जिस लक्ष्य के प्रति समर्पित है, वो कभी पा पाएगा? कभी नहीं। कैसे पाएगा? उसको तो डेली पार्टी चाहिए, उसे तो सब कुछ देखना है जो चल रहा है, वो खोना चाहता है, कटना बटना चाहता है। चाहे वो एथलीट हो, स्पोर्ट्समैन किसी तरह का भी हो, चाहे वो वैज्ञानिक हो, चाहे वो एंटरप्रेन्योर हो, चाहे वो स्टूडेंट हो, और चाहे वो अध्यात्म का उपासक हो, अगर अनुशासन नहीं है, if there is no discipline, if there is no control, at what time I should be doing what, in what quantity I have to do what, अगर ये कंट्रोल नहीं है, श्रद्धा किसी काम की नहीं है। रखो अपनी जेब में अपनी श्रद्धा को। I am positive minded रहो, it does not going to affect. मैं अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित हूं, रहो। मैं अनुशासित नहीं हूं तो कुछ फायदा नहीं है तुम्हारी पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड का और तुम्हारा अपने लक्ष्य के प्रति समर्पण का कुछ नहीं निकलने वाला। बेकार में जिंदगी व्यर्थ करोगे। क्यों? क्योंकि जो बेसिक फैक्टर है वही नहीं है। अनुशासित होकर के आगे चलना, अपने मूड, अनुशासन का मतलब केवल ये नहीं होता। लोग अनुशासन का मतलब इतना सा मान लेते हैं कि केवल वो सब उतने समय पर करते रहना, ये ना घूमना ना भटकना, बस इसी का अनुशासन। सबसे बड़ा अनुशासन पता है क्या है? इनसे भी बड़ा, अपने मूड के अंतर्गत ना आना। क्योंकि 99% अनुशासन को तोड़ने वाला जो सबसे बड़ा राक्षस है वो है मूड। आज मूड नहीं है। क्यों नहीं है? बस नहीं है तो नहीं है। और जिसने मूड को संभालना शुरू कर दिया उसने अनुशासन की उस कक्षा को पकड़ लिया। क्योंकि अगर मूड का पीछा करता आइंस्टाइन या मूड का पीछा करते मिस्टर धाम, आपको लगता है कि कभी कुछ आ पाता? कुछ नहीं आ सकता था। मूड का पीछा करने वाले भटक सकते हैं, कॉफी शॉप्स में भटक सकते हैं, पर कुछ प्राप्त नहीं कर सकते। मूड को लांघ करके, अपने आप को दबा करके भी, बहुत से प्रेरक कहते हैं अपने आप को दबाना नहीं चाहिए। ये बात तो सच है कि अपने आप को दबाना तो नहीं चाहिए, पर अनुशासन के लिए दबाव जरूरी होता है। आप पानी पर दबाव ना डालिए तो क्या आपकी केवल इच्छा से पानी 25 मंजिल ऊपर चढ़ जाएगा? नहीं चल सकता। आपको दबाव डालना पड़ता है। बिना दबाव डाले इस पूरी प्रकृति में कुछ संभव नहीं है। पानी पर दबाव ना डालें तो नहरें निकल सकती हैं, जहां सूखा है वहां हरियाली लाई जा सकती है, इरिगेशन पूरा ठप हो जाएगा। क्या अगर आप हवा पर दबाव नहीं डालेंगे तो क्या आपके वाहन ना धरती पर चलेंगे ना आकाश में उड़ेंगे? आप जल पर दबाव मत डालिए, आपकी नाव कहीं जाने वाली नहीं है। अगर कहीं लहरें पटक देंगी तो पटक देंगी, गंतव्य पर, लक्ष्य पर नहीं जाएंगी। इसलिए स्वेच्छाधारी होकर के सोचने से पहले यह सोच लो कि तुम तत्पर है, लक्ष्य के प्रति समर्पित हो हो तो फिर अपने ऊपर दबाव डालना भी थोड़ा सीख लो। स्व अनुशासन शब्द ही है, नोबडी, नो वन एल्स। क्योंकि जीवन में होता यह है कि एक सीमा तक तो मां बाप का अनुशासन रहता है, उसके बाद there is no one to regulate us.
किसी की हिम्मत नहीं हमारे सामने हमें बोल जाए। ऑफिस में नौकरी करते हो तो नौकरी के डर से सुनोगे, पर वैसे किसी को सुन नहीं सकते। ऐसे में कौन है जो अनुशासित करेगा? कौन है जो मुझे तत्पर है, मेरे समर्पण के प्रति, मेरे लक्ष्य के प्रति मुझे आगे बढ़ाएगा? स्व अनुशासन। स्व अनुशासन से ऊपर कोई शक्ति नहीं जो मुझे मेरे गंतव्य तक पहुंचाने के लिए प्रतिपल प्रेरित करेगी। आपने सोचा ना होगा कि गीता ये श्लोक इतना गहरा हो सकता है। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः। श्रद्धावान को ही, पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड को ही नॉलेज मिलती है। नॉलेज माने all that I must know, all all that I must know, जो मुझे पता होना चाहिए, मेरी समस्याओं के समूचे समाधान, मेरी विषमताओं के सारे मार्ग मुझे पता होने चाहिए और उन्हें कैसे पाना है यह पता होना चाहिए। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः, और अपने लक्ष्य के प्रति मैं समर्पित रहूं, संयत इंद्रिय, और अपने स्व अनुशासन के द्वारा चलता रहूं। क्योंकि श्रद्धावान को लभते ज्ञानम, ज्ञान तो लक्ष्य हो गया, पर यह पूरा तब होगा जब ये सारे फैक्टर्स पूरे किए जाएंगे। आगे वो कहते हैं ज्ञानम लब्धवा पराम शांतिम। मैंने चार शब्दों की व्याख्या पहले की, श्रद्धावान, ज्ञानम, तत्परः और संयत इंद्रिय। दो शब्द बाकी हैं, पांचवा और छठा। पांचवा है ज्ञानम लब्धवा परम शांतिम। ज्ञानम लब्धवा, ज्ञान जब प्राप्त हो जाता है, पराम परम माने सबसे ऊपर, अल्टीमेट, अल्टीमेट टॉप क्वालिटी, परम परम शांतिम, जिसको ज्ञान प्राप्त हो जाता है उसे शांति प्राप्त हो जाती है। और शांति शब्द का अर्थ हम लोगों ने हमेशा मिसकंस्ट्रू किया, मिसअंडरस्टैंड किया है। हम शांति को केवल एक या तो स्थिरता मान लेते हैं या मान लेते हैं चुप करके बैठा, शांति से बैठ, मुझे शांति मिल गई, मन चैन मिल गया, ये भी हम कहते हैं। जबकि शांति इतना छोटा शब्द नहीं है। चैन उसके निकट है कि मुझे चैन बढ़ गया, वो निकट है पर पूरा नहीं है, क्योंकि इसके वास्तविक अर्थ आपको तब पता लगता है जब आप शांति पाठ करते हो। ओम द्यौ शांतिरंतरिक्ष, अंतरिक्ष को भी शांति देने जा रहे हो क्या? वो बेचैन है। आप अंतरिक्ष को क्या द्यौ माने किस किस को शांति देने चाहते हो, कौन कौन से जगत को? आप अपनी बात करो, समझ में आती है। वनस्पतियों को भी शांति दे रहे हो, बड़ी बेचैन है। आप कोई छोड़ना ही नहीं चाहते हो। शांति पाठ में आप सबको चैन देने की बात कर रहे हो। बेचैन मन अंतरिक्ष को चैन देने चला है।
Is it possible that we in, in under absolute instability, turmoil, disturbance, we are trying to restore harmony to the cosmos? It's impossible. It's not possible at all. ये संभव नहीं है। शांति शब्द का तात्पर्य है जिस रूप में इस पूरी सृष्टि में हर चीज को होना चाहिए, जब उस ऑर्डर पर वो आ जाती है, उस नियमन पर वो आ जाती है, उसी को शांति कहा गया है। जो जैसा होके चलना चाहिए, जब वैसा वैसा होके चलता है तब चलता है। आप किसी भी गृहिणी से भारत में पूछिए, आप बहन जी आप क्या चाहती हो? गृहिणी में इसका अर्थ ये कहता हूं, जो गृहिणी तो सब हैं, जो कामकाजी हैं वो भी गृहिणियां हैं, जो घर पर रह करके काम करती वो भी गृहिणियां हैं। किसी भी गृहिणी से आप पूछ लीजिए, भारत की बात कर रहा हूं मैं, कि बहन जी आपकी सबसे बड़ी इच्छा क्या है? आप उसको पांच सात प्रश्नों में जब थोड़ा कन्फाइन करोगे ना, प्रिसाइज करोगे, तो मन से उसके एक ही बात निकलेगी, भाई सब सब कुछ ठीक ठीक चलना चाहिए। जब भी मैंने किसी गृहिणी के मुंह से सुना कि घर में सब ठीक ठीक चलना चाहिए, तो मैंने कहा शांति शब्द का गहरा अर्थ इसको पता है। क्यों? क्योंकि बाकी नहीं, सब ठीक ठीक चलना चाहिए, सब ठीक ठीक चलना चाहिए ही शांति है कि everything works in accordance to the order it has been programmed for. जिस अनुशासन, जिस नियमन, जिस प्रकृति, जिस प्रवृत्ति के अंतर्गत इस पूरी सृष्टि को प्रोग्राम किया गया है, जब सब कुछ उसी ऑर्डर में, एवरीथिंग फॉल्स इन लाइन, उसी को शांति शब्द के नाम से संबोधित किया गया है। इसीलिए हम जब शांति पाठ करते हैं तो हम अंतरिक्ष से भी आशा करते हैं, behave the way you should be behaving. क्योंकि अगर अंतरिक्ष ठीक बिहेव नहीं करेगा तो क्या होगा? सूर्य कहेगा चलो आज मैं पृथ्वी को थोड़ी देर घूमी आता हूं, हम भस्म। चंद्रमा कहेगा कि आज मैं कंधे से कंधे टक्कर मिला के जरा पृथ्वी से टक्कर मार के आऊं, हम गए। हो सकता है कि जुपिटर, वीनस ये सारे सोचें चलो आज पृथ्वी पर थोड़ी देर के लिए आ जाते हैं। उन ग्रहों को तो पृथ्वी पर समेटने की जगह ही नहीं है। दो कमरे के फ्लैट में अगर 500 आदमी घुस सकते हैं क्या? यही होगा अगर कोई बड़ा उपग्रह, बड़ा ग्रह पृथ्वी पर आ जाए कि चल मैं तेरे पास होके आता हूं, तो हम कहां टिकाएंगे? इसलिए हम अंतरिक्ष को कहते हैं ओम द्यौ शांति अंतरिक्ष।
Behave the way you should be behaving, stay the way you are have to stay. सब ठीक ठीक चलना चाहिए। सही मायने में गृहिणी ही जानती है कि वेद की इस सबसे महत्वपूर्ण कामना का प्रयोजन क्या है, what is the purpose behind it. और यही उन्होंने कहा है कि जिसको भी ज्ञान प्राप्त हो जाता है उसे, अर्थात when you start knowing what all you should know, the way you should be doing, the possibilities ahead you, तो क्या होता है, everything starts to fall in proper line. सब कुछ ठीक ठीक होना शुरू हो जाता है, सब कुछ वैसा होना शुरू हो जाता है जैसा होना चाहिए। Everything starts behaving the way it should be behaving. इसीलिए कहा उन्होंने ज्ञानम लब्धवा पराम शांतिम। Shanti is not a small word, it's a big word. इसके बाद है पांच शब्द हो गए महत्वपूर्ण, श्रद्धावान, the positive state of mind, ज्ञानम, what all I should be knowing, तत्परः, मेरा लक्ष्य उसके प्रति मैं समर्पित, तत् माने वो, वो माने आपका जो भी लक्ष्य होगा, क्योंकि ऋषियों ने ऐसा शब्द चुन लिया तत्, जिसको इंडिकेटर है ये, भाई आपको कोई भी मन में आपकी जो भी मनोकामना हो, मनोकामना मतलब क्या होता है, what ever it may be, आदमी के पास करोड़ मनोकामनाएं हो सकती हैं, it could be any, इसलिए मनोकामना माने what ever, और समूची मनोकामनाओं को एक ही रूप में कह दिया तत्, दैट, तुम उसके प्रति समर्पित हो। संयत इंद्रिय, चौथा शब्द, जब आप अपने आप को अनुशासित करके उसकी ओर बढ़ते हो तब आपको ज्ञान प्राप्त होता है जो आपको शांति देता है। अर्थात आपके सारे जीवन के घटनाक्रम लगभग वैसे चलने शुरू हो जाते हैं जैसे होने चाहिए, जैसे चलने चाहिए। लास्ट का दो शब्द हैं जिनमें से एक ही हमने बोलना है, अचिरेण अधिगच्छति। अधिगच्छति माने होना शुरू हो जाता है, it starts happening. अधिगच्छति, गच्छति शब्द हम जानते हैं, जाना हम कहते थे ना, गच्छति गए, वैसा होना शुरू, अधिगच्छति वैसा होना शुरू हो गया। अचिरेण, अचिरेण बहुत बड़ा शब्द है। अचिरेण, चिरेण शब्द का अर्थ होता है जब कोई काम आपका बड़े लंबे समय बाद होना हो। किससे पूछिए साहब ये फिर कब होगा? ओ, it is going to take long time, it is really going to take long time. और अगर आपको कोई कहे कब होगा, यूं कैसे, नहीं भाई साहब कब काम हो जाएगा, यूं, instantly, instant coffee, instant tea, button दबाया गड़गड़ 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 कॉफी नीचे, इंस्टेंट, जिसे इमीडिएसी कहते हैं, इंस्टेंट कहते हैं, उसे कहा अचिरेण। चिरेण माने जिसमें बड़ा लंबा टाइम लगेगा, उसको नेगेटिव करने के लिए अ शब्द लगा दिया। जैसे क्षमता के साथ अक्षम लगाते हैं, अ लगाते हैं ना, अ से उल्टा हो जाता है कई चीजें। उसी तरह यहां अचिरेण, something which will happen now, जिस व्यक्ति की स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव है, श्रद्धावान, उस व्यक्ति को सब ज्ञान हो जाता है जो उसको होना चाहिए, उसके बिजनेस, उसके जॉब, उसकी किसी भी चीज के प्रति तत्पर है, संयत इंद्रिय है, वो व्यक्ति अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित हो और वो अपने आप को अनुशासित कर ले तो उसकी सारी घटनाएं, सारे जीवन के सारे काम वैसे होने शुरू हो जाते हैं जैसे होने चाहिए। कब? उसी क्षण। अचिरेण अधिगच्छति, एट दैट वेरी मोमेंट। क्योंकि बुद्धि जानना चाहती है, भाई साहब फिर ये कब होगा, when it is going to happen. इसके लिए मुनि वेद व्यास ने, कालहीन गुरु ने अपनी ब्रह्म विद्या के द्वारा कह दिया कि जिस व्यक्ति के भीतर भी ये सारे फैक्टर पूरे होते हैं, उस व्यक्ति के भीतर वो व्यवस्थाएं तत्काल आनी शुरू हो जाती हैं। अचिरेण अधिगच्छति। इसे ब्रह्म ज्ञान से जोड़ सकते हैं, इसे अपने स्टार्टअप के साथ जोड़ सकते हैं, इसको प्रोफेशनल प्रॉब्लम्स के साथ जोड़ सकते हैं, इसको पर्सनल एबिलिटीज के साथ जोड़ सकते हैं, इसको किसी सिचुएशन हैंडलिंग के साथ आप जोड़ सकते हैं, इसे आप अपनी किसी भी अवस्था के साथ जोड़ सकते हैं, किसी क्राइसिस मैनेजमेंट के साथ आप जोड़ सकते हैं। It could be related to any aspect of your life, whether it is economics, whether it is politics, whether it is social, whether it is familial, whatever it may be, you can associate it with everything. With everything. Gita के ज्ञान का सौंदर्य ये है कि गीता के ज्ञान का प्रसंग, the relevance, the relevance, प्रसंग माने the relevance, the relevance of the knowledge of Gita is timeless and beyond, माने ना केवल काल से परे है बल्कि विषयों से भी परे है। उसको कहीं पर भी आप लगा के देख लीजिए, कहीं पर भी आपने कोई एकेडमिक क्वालिफिकेशन प्राप्त करनी हो तो, कोई इकोनॉमिक स्टेटस प्राप्त करना हो तो, सोशल स्टेटस, पॉलिटिकल स्टेटस, कुछ भी पढ़ना हो, आप उसको उतार के लगा सकते हैं। ये श्लोक बड़ा गहरा श्लोक है और क्योंकि आज ये प्रसारण चल रहा है, मैं इस प्रसारण के माध्यम से बात जरूर कहना चाहूंगा कि हर दूसरे और अंतिम रविवार, हर महीने के दूसरे और अंतिम रविवार, ये गीता का ज्ञान एक श्लोक पर आधारित करके हम प्रसारित करते हैं अपने इसे YouTube channel gospel numeric four learning, G O S P E L numeric four चार learning L E A R N I N G. मैं अपने मुख से इसलिए बोल रहा हूं ताकि आवाज उसी रूप में रिकॉर्ड हो जाए। दूसरा और अंतिम रविवार, अंतिम इसलिए क्योंकि कई महीनों में पांच रविवार होते हैं, इसलिए हर दूसरे और अंतिम रविवार सात पैंतालीस पर सेवन फोर्टी फाइव ये उद्बोधन आरंभ होता है। अवधि चालीस मिनट, से 45 मिनट या कभी-कभी एक घंटा भी होती है, क्योंकि आज ये पहली बार हमने प्रसारण इस रूप में आरंभ किया है। अतः जो लोग भी इसके साथ जुड़ना चाहते हों वो इस समय का ध्यान रख सकते हैं। इस श्लोक को एक बार पुनः दोहरा करके और हम लोग आज के इस पाठ को पूर्ण करेंगे। आप मेरे साथ साथ दोहराएंगे <clears throat> जिससे आपको भी इसके शब्दों का बोध हो जाए। अब बड़ी आसानी से शब्द समझ में आएंगे क्योंकि आपने एक एक शब्द को समझ लिया है। इसको हम लोग चार भागों में बोलेंगे। <clears throat> श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयत इंद्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। एक बार फिर से दोहराते हैं। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। अब सुन लिया तो अब समझ में आ गया कि श्रद्धावान लभते ज्ञानम, समझ में आ गया श्रद्धावान, पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड, ज्ञान what all I should be knowing. उसके बाद समझ तत्परः संयतेंद्रिय, तत्परः माने जो उसके प्रति, माने अपने लक्ष्य के प्रति, तत् माने लक्ष्य के प्रति समर्पित है, परः माने समर्पित है, संयतेंद्रिय जो अनुशासित है। उसके बाद ज्ञानम लब्धवा पराम शांति, जिसको ज्ञान प्राप्त हो जाता है उसकी सारी चीजें ऑर्डर में आनी शुरू हो जाती हैं, व्यवस्था में आनी शुरू हो जाती हैं। अचिरेण अधिगच्छति, तत्काल वो उस रास्ते पर चलना सब कुछ आरंभ हो जाता है। Now it is very simple for us. अब मेरे साथ फिर से एक बार अंतिम बार दोहराइए और फिर हम कक्षा को पूर्ण करेंगे। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। ये श्रीमद् भगवद गीता का जो शाब्दिक अनुवाद है वो गीता प्रेस गोरखपुर से लिया गया है। ये उन्होंने बहुत अनूठा काम किया है जयदयाल गोयन्दका जी के द्वारा। और गीता की जो विवेचना है वो, जैसा मैं हर बार कहता हूँ, लगभग तीस ऋषियों का ज्ञान अनुभव करने के उपरांत आज के प्रसंग में उसके निष्कर्ष आप लोगों तक प्रस्तुत करने की मैं चेष्टा करता हूं। तो ये हर बार इसी प्रकार से चलता रहेगा। मिलते हैं इस माह के अगले माह के, इस माह या अगले माह के, अगले माह के, माने अब ये अक्टूबर गया, अक्टूबर गया, अब नवंबर के दूसरे रविवार प्रातः सात पैंतालीस पर इसी प्रकार आरंभ होगा। और जिनके यहाँ यूट्यूब पर प्रसारण आरंभ होने में एक या दो मिनट लगते हों, वो प्रतीक्षा करें। कनेक्टिविटी कई बार एक आध मिनट ऊपर नीचे ले जाती है, जैसे आज पाँच मिनट ले गई। Stay connected and will come back again. Om Shanti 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 Om.